हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फीद से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की OnePlus Nord CE3 फोन में आप लोग रिंग टोन को कैसे सेट कर सकते हो अगर आपके पास एक OnePlus Nord CE3 फोन है और इस फोन में आप लोगों को रिंग टोन को सेट करना है आप लोगों को जो डिफॉल रिंग टोन को सेट करना होगा या आपके फोन में अगर पहले से रिंग टोन डाउनलोड किये हुए है आपके file manager में जो है ringtone downloaded है तो इन download की हुए ringtone को भी आप लोग set कैसे कर सकते हो guys मतलब आप लोगों को मैं आज सिखा दूँगा कि कैसे आप लोग ringtone को set कर सकते हो किसी भी ringtone को तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा guys आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लीजिए तो चलिए गई इस फीडियो को start करते हैं ringtone को set करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे scroll down कर लेना है थोरा नीचे scroll down करते ही आप एक option देखने को मिलेगा गई sound and vibration का तो इस sound and vibration के option पे click कर देना है click करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को फिर से थोरा सा नीचे scroll down करना है थोरा नीचे ही एक option देखने को मिलेगा गई इस रिंग टॉन का तो इस रिंग टॉन के option पे click किजिए click करने के बाद देख सकती है आप डिफॉल्ट रिंग टॉन बहुत सारे देखने को मिलेंगा आप लोगों को ठीके गई अगर आप लोगों को डिफॉल्ट रिंग टॉन को लगाना है set करना है तो यहाँ पर से आप लोगों को डिवाइस के रिंग टॉन में लगाना है लिंग टॉन को लगाना है तो डिवाइस पे click किजिए यहाँ पर आपके phone में file manager में जो भी music होगा वो सब यहाँ पर देखने को मिल जाएगा सिर्फ click किजिए और वो set हो जाएगा ठीक है जितने आप लोगों को यहाँ पर problem देखने को नहीं मिलेगा तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने oneplus note ce3 phone में ringtone को सेट कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते है कर लेक नेक्स वीडियो में तब तब तैके लिए बाइबाएब अई